नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो मेरा नाम है Harsh Kumar और स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel MAINS BABA के ऊपर में। साथियों, Small Scale Industries या एमएसएमई एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूपीएससी एग्जामिनेशन के लिए। सिर्फ यूपीएससी एग्जामिनेशन के लिए नहीं, अलग-अलग एग्जामिनेशन के लिए और साथ ही साथ जो अलग-अलग कोर्सेज कर रहे हैं बच्चे, उनमें भी कभी ना कभी Small Scale Industry एक चैप्टर रहता है और उनके लिए ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लगातार इसके ऊपर में सरकार जो है रिपोर्ट्स जारी करते रहती है, एमएसएमई को लेके सरकार बहुत सारी स्कीम जारी करती है, तो जानना इनके बारे में बहुत ज़रूरी है। मैंने करंट अफेयर की क्लासेस के अंदर में इसे करा रखा है, पर पर्टिकुलरली कोई ऐसा वीडियो नहीं है जिसमें मैंने एक तरीके से Small Scale Industries के बारे में बताया हो, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना एक इसके ऊपर में पर्टिकुलर क्लास ले ली जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और शेयर कर देंगे अपने सारे दोस्तों के साथ, ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच सके। GS Paper 3 से इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमी का पार्ट है। तो पहले डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं कि क्या होता है Small Scale Industries। अच्छा, स्मॉल का मतलब तो छोटा, स्केल का मतलब पैमाना। पैमाना पिला दे शराबी, वो वाला लाइन नहीं, वो स्लोगन नहीं गा रहा हूँ। पैमाना का मतलब होता है स्केल और इंडस्ट्रीज का मतलब आपको पता है कि उद्योग। तो जब कोई भी इंडस्ट्री छोटे स्तर पे काम कर रही है साथियों, यानी जो उनका प्रोसेस ऑफ manufacturing है, प्रोडक्शन है, सर्विसेज है, वो छोटे स्तर पर हो रहा है, इन that case उसको हम इसको Small Scale Industries कहेंगे। अब ये कितना छोटा, क्या ये फिजिकल रूप में छोटा होना चाहिए या इन्वेस्टमेंट के रूप में छोटा होना चाहिए? तो यहाँ पे साफ-साफ सरकार के द्वारा डिफाइन कर दिया गया है कि इसमें जो टोटल इन्वेस्टमेंट है ना, वो 1 करोड़ से अधिक नहीं होना चाहिए। अगर किसी भी इंडस्ट्री के अंदर में इन्वेस्टमेंट जो है 1 करोड़ से अधिक है तो वो Small Scale Industries के अंदर में नहीं आएगा। उसी प्रकार साथ ही साथ इनका जो काम करने का तरीका होता है ना, वो बहुत छोटे मशीन से काम लेते हैं। इकोनॉमी के अंदर में इनको life line of an economy भी कहा जाता है। तो ये सब टर्म्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं मेंस आंसर राइटिंग के अंदर में कि जो Small Scale Industries हैं उनका दूसरा नाम क्या है, तो उनका दूसरा नाम है life line of an economy. ये इंडस्ट्रीज हमेशा लेबर इंसेंटिव होती है। लेबर इंसेंटिव का मतलब क्या होता है, जहां लेबर का इन्वॉल्वमेंट ज्यादा हो इन कंपेरिजन ऑफ मशीन, या फिर आप कह सकते हो टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल यहाँ ना के बराबर होता है, हैंडमेड काम होता है, इसीलिए लेबर इंटेंसिव इंडस्ट्रीज होती है। हेल्प करता है क्रिएट करने में एम्प्लॉयमेंट, साथ ही साथ साथियों स्टेबलाइज करता है अपना per capita income of the country. आपको पता है कि बहुत बड़े सामान को खरीदने का पैसा भी नहीं है हमारे कंट्री के लोगों के पास।
ये एज अ मत साउंड करना गलत, बट सच ये है कि देखिए ऑन एन एवरेज जो इनकम है वो कंट्री का कम होता है, जिसके कारण से आप बहुत ब्रांडेड चीज़ें नहीं खरीद सकते। आप हर दिन कुछ ब्रांडेड पी रहे हो, ब्रांडेड खा रहे हो, इसके लिए आपका क्या होना चाहिए, नेटवर्थ बहुत ज़्यादा होना चाहिए। तो हर व्यक्ति तो इतना ज़्यादा पैसा रख नहीं सकता, इसलिए Small Scale Industries ना छोटे स्तर पे काम करती है। इनका प्राइस बहुत स्टेबल होता है, आप इनको मतलब अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इनके सामान को इस्तेमाल में ले सकते हो। ये छोटे स्तर पे काम करते हैं, बहुत अच्छा काम होता है इनका। इसलिए सरकार एमएसएमई को प्रमोट करने के लिए लगातार बहुत सारे स्कीम्स निकाल रही है। अब आइए कैरेक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जिसका ओनरशिप होता है वो सिंगल होता है, यानी कंपनी वाला हाल नहीं है भैया ओनरशिप ट्रांसफर कर देंगे जैसे ही शेयर्स ट्रांसफर होगा। इनका ओनरशिप सिंगल होता है और यही सिंगल ओनरशिप का क्या फायदा है ना कि इंडस्ट्री का जो मैनेजमेंट कंट्रोल होता है, यानी जो भी पॉलिसी मेकिंग होती है, डिसीजन मेकिंग होती है, वो अच्छे तरीके से कर सके company, company I mean sorry industry, इसके लिए इसमें सिंगल ओनरशिप रखा जाता है। इसमें बहुत ज़्यादा लेबर होते हैं, लेकिन टेक्नोलॉजी का जो इस्तेमाल है वो कम होता है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया। ये फ्लेक्सिबल होता है, इन्वायरमेंट के अनुसार चेंज हो सकता है, लेकिन जब वहीं पे जहां बड़ी इंडस्ट्रीज होती है ना, वो इन्वायरमेंट के अनुसार नहीं चेंज हो सकती, क्योंकि वो बहुत बड़े पैमाने पे काम करती हो, उनमें अगर छोटा सा डिसीजन इंप्लीमेंट करना पड़ता है तो काफ़ी सोच के करना पड़ता है, क्योंकि उसका एक लार्ज इफेक्ट देखने को हमको मिल सकता है। साथ ही साथ ये मीट करता है लोकल रीजनल रिक्वायरमेंट्स को। अगर आप अर्बन में नहीं है, रूरल एरिया में है साथियों, तो ग्रामीण क्षेत्र के अंदर में अगर इंडस्ट्री खोलती है तो वहाँ पे भी लोग काम कर सकते हैं। वहाँ पे जब सामान बनेगा तो रोजगार भी मिलेगा और साथ ही साथ लोगों को सामान की उपलब्धता भी होगी। तो मीट करता है लोकल एंड रीजनल रिक्वायरमेंट को। साथ ही साथ यहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज का इस्तेमाल अच्छे तरीके से किया जाता है और मिनिमम वेस्टेज करता है। यानी बड़े इंडस्ट्रीज जहाँ पे बहुत ज़्यादा कचरा फैलाते हैं, बहुत ज़्यादा वो गंदगी फैलाते हैं, वहीं पे कहीं ना कहीं आपका जो Small Scale Industry है वो छोटे स्तर पे काम करता है और आपका नेचुरल रिसोर्सेज को अच्छे तरीके से यूटिलाइजेशन में लेता है। ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव है इसका क्रिएट करना जॉब अपॉर्चुनिटी को अंदर में। भारत में बड़ी पॉपुलेशन है और इस बड़ी पॉपुलेशन को रोजगार देना है तो सबसे अच्छा है साथियों एमएसएमई, जहां पे आप अच्छा जीवन भी जी सकते हो अपनी इनकम से और साथ ही साथ आप एक छोटे स्तर पे काम करते हो और आपकी इनकम भी अच्छी होती है और आप देश के लिए भी अच्छा कंट्रीब्यूशन देते हो। रूरल एरियाज का डेवलपमेंट होता है, एक्टिव रोल पार्टिसिपेशन करता है रीजनल इम्बैलेंस के बीच में, नेशन के बीच में। अगर नेशन के बीच में कोई भी इम्बैलेंस हो रहा है तो उसमें एक्टिव रोल ये काम करता है। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़ाता है रूरल एरियाज वाले लोगों का जो ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, और साथ ही साथ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, जी हाँ याद रखिएगा, वेल्थ और इनकम का इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है एमएसएमई से।
एग्जाम्पल की बात करते हैं तो पेपर बैग्स इंडस्ट्रीज हो गई, लेदर बेल्ट manufacturing industries हो गई, स्मॉल टॉयज manufacturing industries हो गई, बेकरीज हो गई, कॉटन कपास। साथियों आपको पता है कि कॉटन के लिए अभी बहुत सारा सरकार ने पॉलिसी बनाया है, तो आप यहाँ पे कॉटन का भी नाम ले सकते हैं। ब्यूटी पार्लर वगैरह यहाँ पे <laughs> मेंशन कर दिया गया है, चलिए ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि रजिस्टर्ड कितने एमएसएमई हुई हैं 2022-23 में, तो लगभग स्मॉल इंटरप्राइजेस की बात करें तो 2.93 यहाँ पे आप यूनि हाँ लाख यूनिट्स में मेंशन है, और परसेंटेज की बात करें तो 5%, मीडियम इंटरप्राइजेस 1% और माइक्रो इंटरप्राइजेस 94%। तो आप देख सकते हो कि स्मॉल इंडस्ट्री से भी छोटा जिसका इन्वेस्टमेंट होता है 25 लाख, ठीक है, आप देख सकते हो कि 25 लाख मिनिमम इन्वेस्टमेंट वाले भी कितने ज्यादा यहाँ पे कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं, भारत के अंदर में रजिस्ट्रेशन हो रहा है, काम कर रहे हैं। तो आप इन्हें इग्नोर नहीं कर सकते, यूपीएससी इन पर सवाल करता है, तो आपका जरूरी था इस पर जानना। अगर आपको सब कुछ क्लियर हो गया है, कैरेक्टरिस्टिक्स वगैरह, डेफिनेशन वगैरह, तो आप प्लीज़ मेरे इस एफर्ट को एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देंगे ताकि, और शेयर भी कर दीजिएगा ताकि ये जानकारी दूसरे तक भी पहुंचे। अब बात करते हैं क्वेश्चन की, तो आप क्वेश्चन लिख लीजिए, मेंस आंसर राइटिंग का है कि एमएसएमई जो है ना एक ग्रोथ इंजन का काम कर रहा है इंडियन इकोनॉमी के अंदर में, लेकिन इसको लेके भारत के अंदर में बहुत सारे चैलेंजेस है। उन चैलेंजेस को आप डिस्कस कीजिए और उनके सॉल्यूशन बताइए कि भारत को किस तरह एमएसएमई को मदद करना चाहिए ताकि अपना इकोनॉमिक ग्रोथ और जीडीपी ग्रोथ अच्छे से हो। तो वीडियो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। बहुत सारी स्पेशल क्लासेस चल रही हैं, जाके देख सकते हैं। तब तक के लिए रखें अपना ध्यान, मुझे दिया गया धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।